ताजनगरी आगरा के कमला नगर स्थित रश्मि मेडिकेयर हॉस्पिटल में मौजूद मेडिकल स्टोर संचालक पर धांधली किए जाने के आरोप लगे हैं। अस्पताल में भारतीय किसान यूनियन फिरोजाबाद के जिला अध्यक्ष और उनके परिजनों ने आरोप लगाते हुए साफ कहा है कि अस्पताल में मौजूद मेडिकल संचालक के दवा देने में धांधली कर रहा है। इसको लेकर जब परिजनों ने हंगामा किया तो मेडिकल संचालक कहने लगा कि गलती से दवा बदल गई है, तो वहीं दूसरी ओर मरीज के बेटे ने इस मामले की शिकायत ड्रग इंस्पेक्टर से भी की है। आगरा शहर में मौजूद अस्पताल और उनके भीतर मौजूद मेडिकल एक बार फिर सवालों के घेरे में आ खड़े हुए हैं। कभी ज़्यादा बिल तो कभी दवाइयों में धांधली कर मरीजों को जान से खेले जाने के मामले अब आम से होते जा रहे हैं। ऐसा ही एक मामला आगरा शहर के कमला नगर स्थित रश्मि मेडिकेयर हॉस्पिटल में मौजूद मेडिकल स्टोर का सामने आ रहा है, जहां पर दवाई के नाम पर मरीज को जान से खिलवाड़ किए जाने के आरोप लगे हैं। भारतीय किसान यूनियन फिरोजाबाद के जिला अध्यक्ष भावना अग्रवाल ने बताया कि 6 दिसंबर को उन्होंने अपने ससुर सुरेश चंद्र को आगरा के कमला नगर मुगल रोड पर स्थित रश्मि मेडिकेयर में भर्ती कराया था। उनको लंग्स में इन्फेक्शन हुआ था, जिसका इलाज यहां चल रहा था। अस्पताल में मौजूद नेशनल मेडिकल से उनके ससुर की दवाई लगातार आ रही थी। गुरुवार को हमने मेडिकल द्वारा दी जा रही दवाओं का पर्चा अचानक से देखा तो पाया कि उसमें एक दवा कम थी। जब इसकी शिकायत उनके द्वारा मेडिकल स्टोर संचालक को दी गई तो उन्होंने साफ लफ्जों में कहा कि गलती से दवा कम रह गई होगी और इसके बाद उसने हमें दूसरी दवा पकड़ा दी। भावना सिंह ने बताया कि डॉक्टर द्वारा हमारे ससुर के इलाज के लिए कोलीमोनास नामक तीन इंजेक्शन शुरू किए गए थे, जिनकी कीमत करीब चार हज़ार है, जिनका पर्चा लेकर हम नेशनल मेडिकल पर आए और मेडिकल पर मौजूद कर्मचारियों ने हमें थैली में दवा और इंजेक्शन दिए, जिसे हमने अस्पताल में मौजूद स्टाफ को दिया तो स्टाफ ने हमें बताया कि जो इंजेक्शन मेडिकल वाले ने आपको दिया है वह पहले से प्रयोग किया जा चुका है और आपको दोबारा बेच दिया गया है, जिसके बाद मेरे पति ने मेडिकल संचालक से इसकी शिकायत भी की है।
क्या मामला ये हुआ भाई, मेरे दोस्त के पिताजी यहाँ भर्ती हैं और यहाँ पर जो दवाई लेने आए हैं, दो पहले दो दिन तो दवाई कम मिली और आज दवाई ली गई है तो उसमें खुला हुआ इंजेक्शन दे दिया गया है। ये ज़िंदगी से खेल रहे हैं, जान से खेल रहे हैं, खुला हुआ इंजेक्शन देकर। ये कोई तरीका नहीं है यहाँ पे इनका।
जिस पर मेडिकल संचालक कर्मचारी द्वारा गलती से ऐसा होना बताने लगा। भावना के पति दुर्गेश अग्रवाल ने बताया कि मेडिकल संचालक द्वारा दवा के नाम पर धांधली की जा रही है और लोगों की जान से खिलवाड़ किया जा रहा है। वहीं इन सब के बाद इसकी शिकायत उनके द्वारा ड्रग इंस्पेक्टर से भी की गई, लेकिन कोई भी कार्रवाई नहीं की गई।